Hey guys what's up, how are you? My name is Neeraj और आप देख रहे हमारा चैनल Neeraj Arora Classes This channel is dedicated to CA fraternity, CA students और हम लोग भूँत सारी वीडियो इस पे बनाते हैं आप लोगों के लिए ताकि आप लोग हो पाएं अपने इस जर्नी में successful आगे पढ़ने से पहले थोड़ी सी आप लोग उसमें बाते बतायता हूं हम लोग पढ़ने वाले इस राज और अदर हम लोग करेंगे क्या vouching verification मैं कर रहा हूं सर आपके लिए RTP के questions और अब जो मैं question करने जा रहा हूं वो है profit or loss on sale of plot held by real estate dealer जल्दी से आप लोग अगर इसका answer रखना चाहते है अपने पास एक screenshot यह ले लिजिए this one और साथ ही साथ में एक screenshot यह ले लिजिए total मिला कि ICI ने 6 points दिये हैं मैं आपको करवाँगा सर रिसमें से 4 points क्योंकि vouching verification के answer में generally 4 points ही लिखने होते हैं audit procedures पे assertions पे audit evidence पे और audit techniques पे आपको पता नोची के इनके बीच में आपस में relationship क्या है तभी आप लोग वाओ जी गरिफिकेशन ने बहुत सफल हो सकते हैं अगर आप हमारे super 80 marks package वाले student है तो आपके बास यह वीडियो होगी और उसके बाद यह questions आप देखिए definitely आपको फाइदा होगा सो यह question करने के लिए मैंने निकाले इसर अपने पास 4 points और उन 4 points से अपना कारे करम बन सकता है जैसा कि मैं हमेशा सिखाता रहता हूं कि answer में सबसे पहले भूमी का बनानी आनी चाहिए तो हम लोग किस चीज़ का audit करने जा रहे है किस चीज़ की vouching करने जा रहे है हम लोग करने जा रहे है vouching profit or loss arising on sale of plot held by real estate dealer right? तो मैं एक बाद लिखन लिख देता हूं profit and loss किस को किस पर profit and loss sale of plot किस ने किया है real estate dealer profit and loss sale of plot real estate dealer तो देखो बात simple है real estate dealer के लिए क्या होता है stock and trade होता है क्या होता है stock and trade होता है ठीक है तो सबसे पहले देखो मैंने क्या लिखा है it is a current asset not a fixed asset अब आप लोग इसको line में बना के लिखे आएंगे ये तो मैं आपके लिए short notes त्यार कर रहा हूँ आप लिखे आएंगे के the plot held by real estate dealer will be current asset for him or her but not a fixed asset and therefore its valuation shall be done on the basis of market value or cost whichever is less इतने लिखने के बाद अब एक और line लिखेंगे के sir जो भी हमारे पास plots हैं जो भी हमारे पास plots से profit or loss हुआ है real estate dealer को उसको अगर आप vouch करना चाते हैं तो उसकी vouching के लिए आपको यह points जो है consider करने पड़ेंगे सबसे बेला point मैं आपको देता हूँ देखी जैसे मैं लास्ट वीडियो बताया था मैं आपको एक major head दूँगा उसके बाद आप उसके अंदर की कुछ बाते जो है वो रट लेंगे तो सबसे बेला point मैं आपको देता हूँ property account property account में क्या बोलना चाहता हूँ property account जो है वो PR से analyze किया जाए और अगर मैं technical word यूज़ करूँ जैसा कि मैंने आप vouching की basic video बताया था PR से examine किया जाए property account को और जितने भी हम देखें जो charges बगएर है वो सारे charges जो है properly appropriated है या नहीं debited है या नहीं इससे property की cost पे क्या impact आता है देखिए guys थोड़ा सा technical आपको लग रहा होगा लिगि इसका कोई और solution नहीं है कारण हम लोगों ने अभी हम में से काफी लोगों ने कभी भी life में audit नहीं किया है हम बस exam दिने जा रहे है audit का दूसरी बार जिन्हों ने audit किया है वो भी जरूरी नहीं है कि उन्हों real estate dealers का audit किया हो और तीसी बात यह है कि सब theory और practical चीज़े बहुत अलग-अलग होती है कि आप इस बात से agree करते हैं नीचे comment box करके बताईएगा कि theory और practical दोनों बहुत अलग-अलग होता है खासकर auditing जिस सब्जेक में सबसे बहुत हमें एक property का हर plot का हम लोग account देखेंगे कि जो भी हमारे charges वगए रहे हैं वो properly appropriated है या नहीं ये तो profit or loss की verification करने है तो इसलिए हमें cost की verification करना जरूरी है कि सारे charges जो है appropriately debited है या नहीं charges appropriately debited है या नहीं charges appropriately debited, ठीक है अगर charges appropriately debited है तो बहुत बढ़िया है sir अगर नहीं है तो आपको ये दिक्कत देने वाले है सब्सक्राइब यान करें तक राइन इस से खुष गलाथ हुगा थेन सेटन पोइंट मिम बात करेंगे कांच आइन को मसारी प्लॉटक के लिए सारे हमारे जितने ही हमारे पास लांड के प्लॉट पड़े थे उनके लिए हम ने जरूर कोई नहों कोई कोई कामोंच आज हिंकर 3rd point हम लोग जाएंगे थोड़ा सा जुगाम हो रहा है 3rd point हम लोग जाएंगे और देखना चाहेंगे कि भाई अगर हमारे पास land price list available है तो मैं compare करूंगा कि जो मेरे पास land price list है basically आप इसको ऐसे समझ लीजिए आपके असान कर रहा हूं आपके लिए और last में हम लोग देखेंगे कि जो sale proceeds आएंगी अगर उसमें से कोई हमें taxes वेगरा या कोई और other legal expenses वेगरा पे करने है तो हमने उसका provision बनाया है या नहीं whether provision have been created for the taxes and other legal expenditure or other legal expenses which are to be paid out of the sale proceeds of sale of plot of land okay ये चार point guys मैं आपको बोल सकता हूं कि हाँ अब देखो ये question अगर exam में आ जाएगा न आपको सुनके भी लग रहा होगा है ये तो बहुत असान है I can bet 80% बच्चे लिख नहीं पाएंगे 20% बच्चे जो लिखेंगे उसमें से सिरफ और सिरफ एक या 2% बच्चे ऐसे होंगे जो ICAI के points लिख पाएंगे बाकि सब अपना रागला आपके आ जाएंगे इससे पहले मैंने vouching का question दिया था आप लोगों को सारे question की video देखिए बेसिक अपनी understanding अच्छे रखिए हो सकते हैं तो हमारा super 80 marks का package बाएंगे कर लिजिए किसी भी तरीके साथ में जूड़े रही है चाहे YouTube पे चाहे super 80 marks का package के थुरू और super 80 marks का package बारे मैं क्या बोलूँ अगर आप मेंसे किसी ने देखा हुआ है और मैं वीडियो की बहुत एंड में बोल रहा हूं तो शायद कोई comment ना करे लेकिन आप मेंसे किसी ने देखा हुआ है तो प्लीज नीचे comment करके बताइएगा कैसे लगा आपको 80 marks पैकेज और बस हो जाएगा सब कुछ तरह यार वाउचिंग का अगला कोशन बहुत जल्द आप लोगों के लिए लाओंगा मैं इसी चैनल पर चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलेगा और अपने दोस्तों साथ शेयर करते रहें क्योंकि